नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
नगर निकाय चुनाव में ओबीसी को आरक्षण नहीं देने पर सरकार को नोटिस। सर्वोच्च न्यायालय ने Jharkhand सरकार के मुख्य सचिव को अवमानना नोटिस जारी किया है। सर्वोच्च न्यायालय ने यह नोटिस सांसद चंद्र प्रकाश चौधरी द्वारा सर्वोच्च न्यायालय में दायर की गई अवमाननावाद याचिका पर किया है। न्यायालय में सुनवाई के दौरान प्रार्थी की ओर से वरीय अधिवक्ता अमित कुमार ने पक्ष रखा। चंद्र प्रकाश चौधरी ने सर्वोच्च न्यायालय में Jharkhand सरकार के खिलाफ Jharkhand में बिना ओबीसी आरक्षण के नगर निकाय चुनाव कराने के विरोध अवमानना याचिका दायर की है। याचिका में Jharkhand सरकार ने पंचायत चुनाव के पहले सर्वोच्च न्यायालय में जो शपथ पत्र दायर किया था उसका पालन नहीं किया। सरकार ने उक्त शपथ पत्र के विरोध बिना ओबीसी के आरक्षण का निकाय चुनाव कराने का निर्णय ले लिया है। उल्लेखनीय है कि सांसद ने इसी साल हुए पंचायत चुनाव से पूर्व सर्वोच्च न्यायालय में ओबीसी आरक्षण लागू करने के संबंध में एक याचिका दायर की थी। तब Jharkhand सरकार द्वारा सर्वोच्च न्यायालय में शपथ पत्र देकर बताया गया था कि ओबीसी आरक्षण से संबंधित ट्रिपल टेस्ट प्रक्रियाधीन है। Jharkhand में ठंड बढ़ गई है, कुछ इलाकों में कोहरा भी पड़ रहा है। आने वाले दिनों में ठंड में और बढ़ोतरी हो सकती है। इसी बीच सोमवार को राज्य में डाल्टनगंज सबसे ज़्यादा ठंड शहर रहा है। बता दें, दिसंबर का महीना दस्तक देने वाला है, इससे पहले ही ठंड का मिजाज देखने लगा है। Jharkhand के डाल्टनगंज में हाड़ कांपने वाली ठंड पड़ रही है। डाल्टनगंज का न्यूनतम तापमान सात पॉइंट पाँच डिग्री रिकॉर्ड किया गया। वहीं इसके बाद सबसे कम तापमान सिमडेगा में नौ पॉइंट नौ डिग्री दर्ज हुआ है। पिछले 24 घंटे में Ranchi का न्यूनतम तापमान 12.1 डिग्री रहा है। अगले पाँच दिनों यानी तीन दिसंबर तक की बात करें तो मौसम केंद्र के मुताबिक पलामू, चतरा, गढ़वा, लातेहार और कोडरमा में औसत तापमान आठ से नौ डिग्री सेल्सियस के बीच रहेगा। पारा शिक्षकों ने हाई कोर्ट से लगाई गुहार, बराबर वेतन की मांग। टेट परीक्षा पास पारा शिक्षकों के समायोजन की मांग वाली याचिका पर हाई कोर्ट में सुनवाई हुई। पारा शिक्षक सहायक शिक्षक के बराबर वेतन की मांग कर रहे हैं। इस मामले में कोर्ट ने अगली तारीख तीस नवंबर की दी है। बता दें, Jharkhand हाई कोर्ट में टेट परीक्षा पास पारा शिक्षकों के समायोजन की मांग को लेकर दायर याचिका पर मंगलवार उनतीस नवंबर को सुनवाई हुई। याचिकाकर्ता की ओर से अधिवक्ता ने अदालत से गुहार लगाई है कि पारा शिक्षकों को सहायक शिक्षक के बराबर वेतन मिलना चाहिए, क्योंकि वह लंबे समय से पारा शिक्षक के तौर पर काम कर रहे हैं। ऐसे में उन्हें नियमित किया जाना चाहिए और सहायक शिक्षक के बराबर वेतन दिया जाना चाहिए। अदालत ने इस मामले की सुनवाई के लिए अगली तारीख तीस नवंबर को निर्धारित की है। गैंग्स ऑफ साहेबगंज नाम से बनेगी फिल्म, बाबूलाल मरांडी। साहेबगंज सहित संथाल परगना के अन्य जिलों से जुड़े खनन घोटाला मामले में बीजेपी विधायक दल के नेता और प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने Hemant सरकार पर फिर हमला बोला है। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि साहेबगंज में जिस प्रकार का कारनामा किया गया है वो दिन दूर नहीं जब कोई गैंग्स ऑफ साहेबगंज नाम की फिल्म बना देगा।
बाबूलाल मरांडी ने साहेबगंज के उपायुक्त और पुलिस अधीक्षक पर भी Cm Hemant के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा के इशारे पर काम करने का आरोप लगाया है। बता दें, बाबूलाल मरांडी ने ट्वीट कर लिखा है कि कोरोना महामारी का प्रकोप कम होने पर वे साहेबगंज गए थे। वहां उनसे मुलाकात करने वाले लोगों ने बताया था कि साहेबगंज के एसपी अनुरंजन और उपायुक्त रामनिवास यादव पंकज मिश्रा के इशारे पर काम करते हैं। लोगों ने यह भी बताया था कि पंकज मिश्रा साहेबगंज के मुख्यमंत्री की भूमिका में है। मनरेगा की योजनाओं में लापरवाही बर्दाश्त नहीं। ग्रामीण विकास विभाग के सचिव की अध्यक्षता में मंगलवार को समीक्षा बैठक आयोजित की गई। इस बैठक में सचिव ने कहा है कि मनरेगा के तहत संचालित योजनाओं के क्रियान्वयन में लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। ग्रामीण विकास विभाग की योजनाओं में किसी तरह की कोताही नहीं बरतने का निर्देश विभागीय सचिव प्रशांत कुमार ने दी है। मंगलवार को विभाग के कामकाज की समीक्षा करते हुए प्रशांत कुमार ने कहा है कि राज्य में ग्रामीण विकास विभाग की कई कल्याणकारी योजनाएं चल रही है। इन सभी योजनाओं को धरातल पर उतारने में उपायुक्तों और विकास आयुक्तों की अहम भूमिका है, इसलिए मनरेगा की योजनाओं में लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। सरकारी स्कूलों के बच्चे और शिक्षक बोलेंगे अंग्रेजी। शिक्षा विभाग ने एनजीओ के माध्यम से स्कूलों में अंग्रेजी साक्षरता कार्यक्रम चलाने का निर्णय लिया है, जिसके तहत स्कूली बच्चों और शिक्षकों को अंग्रेजी की जानकारी दी जाएगी। एक तरफ राज्य में क्षेत्रीय भाषा को बढ़ावा देने के लिए राज्य सरकार फैसला ले रही है, वहीं दूसरी ओर अंग्रेजी के प्रति भी सरकार का प्रेम बढ़ा है। इसके पीछे की वजह जो भी हो, लेकिन शिक्षा विभाग ने एक एनजीओ के माध्यम से स्कूलों में अंग्रेजी साक्षरता कार्यक्रम चलाने का निर्णय लिया है, जिसके तहत स्कूली बच्चों और शिक्षकों को अंग्रेजी की जानकारी दी जाएगी। लीप फॉरवर्ड एनजीओ को इसके लिए अधिकृत किया गया है। इस कार्यक्रम का मकसद बच्चों में अंग्रेजी क्षमता को बढ़ावा देना, ताकि क्षेत्रीय भाषा पढ़ने वाले स्कूली छात्रों को व्यावसायिक शिक्षा प्राप्त करने और रोजगार पाने में कोई कठिनाई न हो। भारत रत्न टू का टाटा वर्कर यूनियन ने जारी किया पोस्टर। टाटा स्टील के अंतिम चेयरमैन व पद्म विभूषण से सम्मानित रतन टाटा के जन्मदिन के मौके पर एक एल्बम का निर्माण किया जा रहा है, जिसका नाम भारत रत्न टू है। इस एल्बम का पोस्टर बिष्टुपुर स्थित टाटा वर्कर यूनियन प्रांगण में मुख्य अतिथि के रूप में मौजूद टाटा वर्कर यूनियन के अध्यक्ष संजीव चौधरी ने किया है। इस मौके पर उन्होंने कहा है कि रतन टाटा पूरे देश के महान विभूति हैं। उन्होंने देश के हर संकट में संकट मोचन की भूमिका निभाई है। खासकर कोरोना जैसे कालखंड में जब देश में ऑक्सीजन की किल्लत होने लगी तो उन्होंने पूरे देश में ऑक्सीजन भेजने का काम किया, जिससे लाखों जीवन बचाए गए। उन्होंने कहा है कि टाटा हर युवा के आदर्श हैं। इतने बड़े शख्सियत को भारत रत्न मिलने चाहिए। उन्होंने भारत रत्न टू एल्बम का निर्माण करने वाली पूरी टीम की पहल का सराहना भी की है।
Ranchi से बनारस और कोलकाता जाना होगा आसान। Ranchi से वाराणसी और कोलकाता जाना अब और आसान होगा। नए साल के जनवरी माह में छह लेन वाले इसे एक्सप्रेसवे में काम शुरू हो जाएगा। इसको लेकर सभी तैयारियाँ पूरी हो गई है। वर्क ऑर्डर भी दिसंबर 2022 तक आवंटित कर दिया जाएगा। इस एक्सप्रेसवे की लंबाई 610 किलोमीटर है। इस एक्सप्रेसवे के पूरा हो जाने से जहां नेशनल हाईवे टू पर वाहनों की आवाजाही कुछ हद तक कम होगी, वहीं Ranchi तक परेशानी मुक्त यात्रा भी सुनिश्चित हो सकेगी। यहाँ सड़क Jharkhand के चतरा से प्रवेश करते हुए करीब एक सौ सतासी किलोमीटर की दूरी तय करेगी। इस दौरान बोकारो, हजारीबाग और रामगढ़ होते हुए पश्चिम बंगाल के पुरुलिया में प्रवेश करेगी। फिर यहाँ से बांकुड़ा, पश्चिमी मेदिनीपुर, हुगली और हावड़ा को जोड़ते हुए कोलकाता तक पहुंचेगी। Jharkhand के पंद्रह इनकम टैक्स असिस्टेंट कमिश्नर का प्रमोशन। Jharkhand के वाणिज्य कर विभाग ने राज्य के पंद्रह सहायक कर आयुक्त को प्रमोशन किया है। इसके तहत Ranchi के कर सहायक आयुक्त सुनील कुमार चौधरी को प्रोन्नति देते हुए राज्य कर उपायुक्त अन्वेषण ब्यूरो हजारीबाग प्रमंडल के पद पर पदस्थापित किया गया है। इस संबंध में अधिसूचना जारी कर दी गई है। वहीं विनोद कुमार राज्य कर सहायक आयुक्त आदित्यपुर अंचल, राज्य कर उपायुक्त आदित्यपुर अंचल, योगेंद्र प्रसाद राज्य कर सहायक आयुक्त नागरिया अंचल में हैं। फुटपाथी दुकानदारों के लिए सीपी सिंह ने सीएम से रखी मांग। नेशनल फेडरेशन हॉकर की तरफ से Ranchi में तीन दिवसीय सम्मेलन का आयोजन किया गया है। सम्मेलन में Ranchi विधायक सीपी सिंह भी मौजूद थे। इस दौरान सीपी सिंह ने राज्य सरकार से राज्य के वेंडरों के लिए और अस्थायी वेंडर जोन बनाने की मांग की है। उन्होंने कहा है कि राज्य के सभी लोग सरकारी नौकरी ही नहीं कर सकते, ऐसे में कुछ इस तरह भी दुकान लगाकर दुकानदारी करते हैं। इस तरह का वेंडिंग जोन दुकानदारों को बेहतर सुविधा के लिए जरूरी है ताकि इन्हें किसी तरह की कोई दिक्कत न हो। अगर सरकार इसी तरह से और वेंडिंग मार्केट बनवाती है तो सड़क की भी स्थिति ठीक हो जाएगी। काजल यादव बनी Jharkhand बाल संरक्षण आयोग के अध्यक्ष। Jharkhand बाल संरक्षण आयोग को अरसे बाद अध्यक्ष मिल गया है। इसके साथ ही सदस्यों की नियुक्ति भी कर दी गई है। इस बाबत सरकार की ओर से नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक पूर्वी सिंहभूम की रहने वाली काजल यादव को अध्यक्ष बनाया गया। वहीं विकास, उज्जवल प्रकाश, सुनील कुमार, रुचि, मिन्हाजुल, वीरेंद्र को सदस्य बनाया गया है। इस पर सक्षम प्राधिकार से स्वीकृति लेने के बाद समाज कल्याण, महिला एवं बाल विकास विभाग ने अधिसूचना जारी कर दिया है।
देवघर में हाई टेंशन तार की चपेट में आने से ट्रक जला। देवघर जिला अंतर्गत मधुपुर थाना क्षेत्र के गड़िया स्थित लाओपाला कारखाना के निकट मंगलवार को सड़क पर बीड़ी पत्ता ले जा रहे दस चक्का का ट्रक ग्यारह हजार वोल्ट के हाई टेंशन तार से सट गया, जिससे शॉर्ट सर्किट होकर आग लग गई और बीड़ी पत्ता से लदा ट्रक जलकर राख हो गया। दुर्घटना में ड्राइवर और खलासी बाल बाल बच गया है। हालांकि ड्राइवर को गंभीर चोट आई है। इस हादसे में छत्तीस लाख से अधिक रुपए के नुकसान की बात कही गई है। हजारीबाग में भी अमन साहू के दो गुर्गे गिरफ्तार। अमन साहू के दो गुर्गे को हजारीबाग की पुलिस ने हथियार और नकद के साथ मंगलवार को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार दोनों आरोपी शहर के एक बड़े व्यवसायी की हत्या करने के इरादे से शहर आया था। एसपी मनोज रतन चौथे को मिली गुप्त सूचना के आधार पर सदर एसडीपीओ महेश प्रजापति के नेतृत्व में छापेमारी अभियान चलाकर दोनों आरोपियों को शहर के कन्हरी रोड से गिरफ्तार किया गया है। बता दें, गिरफ्तार आरोपियों में छत्तीसगढ़ के रायगढ़ थाना अंतर्गत धर्मजयगढ़ के बेबी कॉलोनी निवासी नीतीश सील उर्फ मेजर सिंह, पिता मियाती सिंह और पलामू के वार्ड नंबर आठ स्थित साउथ बारलोटा निवासी अभिनव तिवारी उर्फ सुशांत तिवारी, पिता अभिमन्युधर तिवारी हैं। कोडरमा में माइनॉरिटी स्कॉलरशिप स्कैम में केस दर्ज। कल्याण विभाग द्वारा जिले में प्री मैट्रिक अल्पसंख्यक छात्रवृत्ति घोटाले के आरोप में दस विद्यालयों को आरोपी बनाते हुए प्रभारी जिला कल्याण पदाधिकारी नीली सरोज कुजूर ने कोडरमा थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई है। दर्ज प्राथमिकी में इन दस स्कूलों के प्राचार्य, प्रधानाध्यापकों के अलावा जिला कल्याण कार्यालय के सेवानिवृत्त क्लर्क मोहम्मद मोबिल, क्लर्क प्रमोद कुमार मुंडा और कंप्यूटर ऑपरेटर हैदर को भी आरोपी बनाया गया है। गढ़वा के विष्णुपुरा थाना क्षेत्र में हादसा। Jharkhand के गढ़वा जिले के विष्णुपुरा थाना क्षेत्र के अमहर खास गांव के कोयरी टोला निवासी बनारसी मेहता के घर में अज्ञात लोगों ने बम लगाकर घर को उड़ाने का प्रयास किया। इस घटना में घर के पिछला हिस्सा गिर गया। घटना सोमवार की रात करीब एक बजे की बताई जा रही है। हालांकि घटना के समय उक्त घर में कोई मौजूद नहीं थी, अन्यथा जान माल का बड़ा नुकसान हो सकता था। उक्त घटना के बाद क्षेत्र में दहशत का माहौल है। बिजली वितरण व्यवस्था को निजी हाथों में सौंपा जाए chamber. Jharkhand chamber of commerce की कार्यकारिणी समिति की मंगलवार को एक निजी होटल में हुई बैठक में सदस्यों ने एक बार फिर बिजली व्यवस्था को निजी हाथों में सौंपने की मांग उठाई। राज्य में जारी पावर कट पर चिंता जाहिर करते हुए सदस्यों ने कहा है कि किसी भी प्रदेश की आर्थिक उन्नति के लिए क्वालिटी के साथ साथ क्वांटिटी बिजली आपूर्ति अनिवार्य है, लेकिन पिछले एक दशक से राज्य के व्यापारिक व औद्योगिक संगठनों की कोशिशों के बावजूद जेबीवीएनएल की व्यवस्था में गुणात्मक परिवर्तन नहीं देखा रहा है। धन्यवाद।